स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन स्टार्ट होने में 2 से 3 दिन बचे हुए हैं एंड आप सभी के माइंड में एक ही सबसे बड़ा कंफ्यूजन होगा कि इस बार के एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन का पेपर कैसा आएगा, क्योंकि आपको पता ही है इस बार एमपी बोर्ड ने ब्लूप्रिंट में आपको मार्क्स वाइज डिस्ट्रीब्यूशन नहीं दिया है, तो वो तो फर्स्ट पेपर होने के बाद ही हम आगे के पेपर्स का प्रेडिक्शन दे पाएंगे कि आगे के पेपर कैसे आएंगे। बाकी अगर आप अभी कहो कि फर्स्ट पेपर के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन दे दें, प्रेडिक्शन करके बताएं कि पेपर कैसा आएगा, तो कोई कितना ही बड़ा टीचर हो वो आपको प्रेडिक्शन नहीं दे सकता है, क्योंकि अगर आप अभी प्रेडिक्ट करोगे तो इसका कोई फायदा नहीं है, क्योंकि एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर्स बन चुके हैं, यानी कि डिजाइन हो चुके हैं। अब कहाँ से डिजाइन हुए, कैसे हुए हैं, ये तो कोई नहीं जानता है। यहाँ तक कि आपके जो पेपर्स है वो प्रिंट भी हो चुके हैं। एंड अगर मैं आपसे कहूँ कि ये जो बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर्स है वो आप सभी के डिस्ट्रिक्ट में, यानी कि जहाँ पर भी आप रहते हो वहाँ पर before 1 week of examination भेज दिए जाते हैं, तो आप इस पर यकीन ना करो। पर ये सच्चाई है कि MP board before examination start हुआ है, आप सभी के डिस्ट्रिक्ट में पेपर भेज देता है एंड यहीं से पेपर आउट वगैरह के केसेस सामने आते हैं। इससे जुड़ी एक अपडेट सामने आ रही है, आगे आपको बताता हूँ, वीडियो में तक बने रहिए, नहीं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन से जुड़ी सारी जेन्युइन अपडेट्स मैं आपको यहाँ पर दूंगा। अब देखिए, अगर आप बोर्ड एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन का जो पेपर आता है वो सभी के पास सेम आता है, यानी कि पूरा एमपी में आप किसी भी डिस्ट्रिक्ट से हो आपके पास जो पेपर आएगा वो सेम ही आएगा, आप चाहे 10th में हो या फिर 12th में हो। अब वो सेट में आएंगे वो दूसरी चीज़ हो जाती है, पर क्वेश्चन सभी में सेम ही रहेंगे। अगर आपको इस चीज़ में थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन है कि पेपर सेट में कैसे आते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं आपको डिटेल वीडियो दे दूंगा, आप उसको चेक कर सकते हैं। एंड ये जो एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर्स होते हैं इनको किसी भी स्कूल में नहीं बनाया जाता है, इनको बनाया जाता है एमपी बोर्ड ऑफिस में। वहाँ पर एमपी बोर्ड के रिटायर्ड या फिर जो एक्सपीरियंस टीचर होते हैं वो ये बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर डिजाइन करते हैं। एंड पूरे एमपी में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है, जितने भी स्कूल है, सभी जगह यहीं से पेपर भेजे जाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि काफ़ी बड़ा ये काम है। एंड ऐसे कामों में अगर पेपर आउट वगैरह के केसेस सामने आते हैं तो इसमें एमपी बोर्ड की इमेज डाउन तो होती है एंड इतने सारे बच्चों की मेहनत खराब हो जाती है कुछ पेपर्स आउट होने से। खैर, मैं आपको बता रहा था कि आपके जो पेपर्स आएंगे बोर्ड एग्जामिनेशन के वो एमपी बोर्ड ऑफिस से आएंगे। एंड ये रिसेंट में अपडेट आ रही है सामने, इसमें आपको बताया जा रहा है कि आपके जो पेपर्स है वो एमपी बोर्ड से भेज दिए गए हैं एंड हार्ड कॉपी के फॉर्म में पेपर्स भेजे गए हैं। ऐसा नहीं है कि पीडीएफ फॉर्म में भेजे गए हैं, यानी कि सॉफ्ट कॉपी में भेजे गए हैं, वैसे तो आराम से फॉरवर्ड हो जाएंगे, क्योंकि आपके जो त्रैमासिक के पेपर आते हैं, अर्धवार्षिक के पेपर आते हैं एमपी बोर्ड की तरफ से, वो इस कारण से ही सोशल मीडिया पर आउट हो जाते हैं क्योंकि वो सॉफ्ट कॉपी के फॉर्म में आते हैं, यानी कि विमर्श पोर्टल पर आते हैं। पर आपके जो बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर आ रहे हैं वो हार्ड कॉपी के फॉर्म में आ रहे हैं एंड हार्ड कॉपी के फॉर्म में आ रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि बस ऐसे ही दे दिए, प्रॉपर इनको बॉक्स में रखा जाता है, पैक किया जाता है एंड ये जो बॉक्स ओपन होते हैं वो आपके सेंटर पर आपके सामने ही किए जाएंगे। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं। अब यहाँ पर आपको एक छोटी सी प्रोसेस समझनी होगी कि बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर किन स्टेप से होते हुए आप सभी के पास आते हैं। देखिए, एमपी बोर्ड की तरफ से पेपर डिजाइन किया जाता है, बोर्ड ऑफिस में पूरा काम होता है। अब वहां से ये पेपर प्रिंट करके जहाँ पर जितने बच्चे हैं उनके अकॉर्डिंग पेपर्स के सेट बनाकर आप सभी के डिस्ट्रिक्ट में भेज दिए जाते हैं। अब डिस्ट्रिक्ट में भी कहाँ पर आते हैं, कहाँ पर रखे जाते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ।
आप सभी के डिस्ट्रिक्ट में एक ना एक तो ऐसा स्कूल होगा जो कि अच्छा होगा, यानी कि एक अच्छे स्टैंडर्ड का गवर्नमेंट स्कूल तो होगा ही, वहीं पर ये पेपर भेजे जाते हैं, पूरी सिक्योरिटी से भेजे जाते हैं, स्टोर किए जाते हैं। एंड अगर ऐसी अरेंजमेंट नहीं है तो हर एक डिस्ट्रिक्ट में डीई ऑफिस होता है, यानी कि डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर का ऑफिस होता है, वहीं पर ये पेपर पूरी सिक्योरिटी के साथ स्टोर किए जाते हैं। अब आप सभी ये सोच रहे होंगे कि हमने तो सुना था कि जो बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर आते हैं वो थाने में रखे जाते हैं या फिर बैंक में रखे जाते हैं, तो आप सही सोच रहे हो, आपके जो पेपर है वो थाने में ही रखे जाते हैं, पर एमपी बोर्ड की तरफ से किसी एक अच्छे स्कूल में भेजे जाते हैं, वहाँ से आपके सेंटर के करीबी जो भी थाना होता है वहाँ पर पेपर भेज दिए जाते हैं। ये भी पूरी सिक्योरिटी के साथ ही भेजे जाते हैं, यानी कि फर्स्ट पेपर आएंगे किसी अच्छे से गवर्नमेंट स्कूल में, वहाँ पर स्टोर किए जाएंगे और वहाँ से पूरे डिस्ट्रिक्ट में भेजे जाएंगे, यानी कि जो भी सेंटर है उनके पास जो भी आसपास थाने बने हुए हैं वहाँ पर भेजे जाएंगे। अब इसके बाद थाने से आप सभी के एग्जाम सेंटर पर पेपर भेजे जाते हैं, पर ये अभी नहीं भेजे जाते हैं, ये जिस दिन आपका एग्जाम होता है उसी दिन ये प्रोसेस स्टार्ट होती है। जैसे आपका एग्जाम 9 बजे से है तो ये जो प्रोसेस है वो 6 बजे से स्टार्ट हो जाती है, यानी कि 6 बजे से जो पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन है वो स्टार्ट हो जाता है। ये भी पूरी सिक्योरिटी के साथ ही किया जाता है। अभी तक जो बॉक्स वगैरह है वो सारी चीज़ें बंद होती हैं। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये चेंज समझ में आ गई होगी। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के जो पेपर है वो आप सभी के डिस्ट्रिक्ट में आ चुके हैं। डेट्स भी मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो ग्रामीण क्षेत्र है यानी कि जो गाँव वगैरह है वहाँ पर जो स्कूल वगैरह है तो वहाँ पर 1 फरवरी को एमपी बोर्ड की तरफ से जो पेपर्स के स्टॉक है वो भेज दिए गए हैं। एंड जो शहरी एरिया है वहाँ पर पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन 2 तारीख से स्टार्ट होगा, यानी कि 2 तारीख को ही आप सभी के बोर्ड एग्जामिनेशन के जो पेपर्स है वो आप सभी के डिस्ट्रिक्ट में आ चुके होंगे। एंड ये जो प्रीवियस सेशन में पेपर आउट के केसेस सामने आए थे वो इस टाइम पर नहीं आते हैं, वो आते हैं आपका एग्जाम के दिन ही, यानी कि जब थाने से आपका एग्जाम सेंटर पर पेपर भेजे जाते हैं उसके बीच में ये सारी चीज़ें होती हैं। अभी तो आप खुद ही सोचिए कि पेपर जहाँ पर भी स्टोर किए गए हैं वहाँ पर इतनी ज़्यादा टाइट सिक्योरिटी रखी गई है कि कोई भी वहाँ कुछ भी नहीं कर सकता। एंड ये जो पेपर्स आते हैं वो एक बॉक्स में आते हैं, इसकी एक चाबी होती है जो कि एग्जाम के दिन ही जो केंद्र अध्यक्ष है जो आपके एग्जाम सेंटर के हेड है उनको दी जाती है। वो एग्जाम सेंटर पर एग्जाम के दिन ही ये बॉक्स ओपन करेंगे एंड पेपर्स का जो पैकेज रहेगा वो आप सभी के सामने ही ओपन किया जाएगा। तो बधाई हो आप सभी के बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर्स आप सभी के शहर में आ चुके हैं, बस आपके हाथ में आने बचे हुए हैं, तो पढ़ाई करते रहिए। बाकी अगर आप ये सोच रहे हैं कि आगे के बोर्ड एग्जामिनेशन के पेपर कैसे आएंगे तो वो तो फर्स्ट पेपर आने के बाद ही अपन आगे का प्रेडिक्ट कर पाएंगे, वो सब मैं आपको आगे बताऊंगा, कनेक्टेड रहिएगा। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।